हम इससे पहले मॉड्यूल में Literature Review करने का एक मैट्रिक्स हमने देखा, जो मैंने आपसे तब गुजारिश की कि ये एक तरीका है Literature Review को ऑर्गेनाइज़ करने का। और भी आपको तरीके मिलते हैं और उसी Literature Matrix की ही बहुत सारी शक्लें और भी पाई जाती हैं। जब आपने लिटरेचर को किसी भी तरीके से जो भी आपको सूट करता था उस तरीके से आपने उसको ऑर्गेनाइज़ कर लिया, तो हम इस मॉड्यूल में अब ये देखेंगे कि उसको रिपोर्ट करने के क्या तरीके हो सकते हैं। यानी लिटरेचर को एनालाइज करना, उसको ऑर्गेनाइज करना। एनालिसिस में देखें, हमने एनालिसिस पिछले Literature Matrix में देखा था, तो एनालिसिस ने तो मुख्तलिफ कंपोनेंट्स अलहदा करके दे दिए लिटरेचर के, जिनको अब आप एक नज़र में देख सकते हैं कि लिटरेचर आपके सेलेक्टेड मौज़ूआत पे किन चीज़ों के बारे में क्या इंफॉर्मेशन रखता है। तो एनालाइज तो हो गया। अब जब मैंने इसको अपने थीसिस के चैप्टर में लिखना होगा तो मैं इसको कैसे ऑर्गेनाइज करूं, यानी पहले कौन सी चीज़ें लिखूंगा, दूसरे उसके बाद क्या लिखूंगा, तरतीब का तयन यानी, और उस तरतीब में बातों का लॉजिकल ऑर्डर होना और उनका एक दूसरे से कनेक्टेड होना, ये मेरा कंसर्न है। तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ Literature Review और उसके बाद फिर उसकी रिपोर्ट की सूरत बनाना, इस पे हम इस मॉड्यूल में बात करेंगे। आपके सामने दस स्टेप्स लिखे हुए हैं, अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो आपका Literature Review करेक्ट तरीके से जो एनालाइज किया गया उसको ऑर्गेनाइज करने में और रिपोर्ट करने में आपको हेल्प मिलेगी जी। सबसे पहले जब आप वो मैट्रिक्स बना लें Literature Review वाला, तो आप तय करिए कि आपकी अब आउटलाइन ऑफ द चैप्टर क्या होगी, Literature Review के चैप्टर की आउटलाइन क्या होगी। मैंने इससे पहले एक दफ़ा किसी मॉड्यूल में आपको Literature Review के चैप्टर के तीन हिस्से बताए थे कि उसके पहले हिस्से में आप ऑपरेशनल डेफिनेशंस तक पहुंचते हैं जो आपके वेरिएबल्स हैं उनकी। दूसरे हिस्से में आप उसका थ्योरेटिकल और कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क लिखते हैं। तीसरे हिस्से में आप सिंथेसिस ऑफ एग्जिस्टिंग रिसर्च लिखते हैं। इसमें उन तीन सेक्शंस को नहीं हम डिस्टर्ब कर रहे, हर सेक्शन के अंदर चीज़ों को लिखने की तरतीब क्या होगी उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। तो सबसे पहले ये है कि इनमें से हर सेक्शन के अंदर एक शॉर्ट सी आउटलाइन बनाइए अपने पास, जिसमें आप टॉपिक्स को या जिन चीज़ों को एड्रेस करना है उनकी तरतीब का तयन करिए कि आप कैसे उनको तरतीब देंगे।
आप उसमें अपने वेरिएबल्स का फैसला करिए कि आपके टॉपिक के अंदर कौन कौन से वेरिएबल्स हैं जिनको आपने फॉर एग्ज़ाम्पल ऑपरेशनलाइज करना है। इसी तरह आप सोर्सेज को आइडेंटिफाई कीजिए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अमूमन हम Literature Review करते वक्त इग्नोर कर देते हैं। इससे मुराद देखें क्या है, मैं किसी वक्त बैठा Literature Review कर रहा होता हूँ तो जो बातें मुझे अच्छी लग रही होती हैं वो लिखता हूँ, और जब उसका सोर्स वहाँ लिखने की बात आती है तो मेरा अमूमन रवैया ये होता है तो यार बाद में डाल लेंगे, अभी मेरा फ़्लो ख़राब होगा लिखने का, तो मैं उसको पेंडिंग करता हूँ कि अच्छा यार इसका सोर्स बाद में लिख लेंगे, साइटेशन बाद में दे लेंगे। जिस वक्त आप राइटअप ख़त्म करते हैं तो आपको ये याद नहीं रहता कौन सी इंफॉर्मेशन मैंने कौन से सोर्स से ड्रॉ की थी। ये बात है दिक्कत वाली कि उस वक्त आप अपना फ़्लो ऑफ राइटिंग ख़त्म करें और वहाँ साइटेशन लिखना शुरू करें, लेकिन आपको किसी अंदाज में इसको मैनेज करना है कि सोर्स को आप उसी वक्त आइडेंटिफाई कर लें जिस वक्त आप कोई बात अपने रिव्यू के चैप्टर में लिख रहे होते हैं। उसको कोई आप सिंबल दे लें, कोई उसका डीओआई नंबर नोट कर लें, कुछ चीज़ नोट करें ज़रूर, जिससे आपको कल पढ़ते वक्त पता हो कि कौन सी चीज़ मैंने कहाँ से ड्रॉ की थी। एवेल्यूएट सोर्सेज, ये बात हम पहले कर चुके हैं कि किसी भी सोर्स को जब आपने इंफॉर्मेशन का मैट्रिक्स बना लिया वो Literature Review का, तो अब उस सोर्स को ऑथेंटिकेट करिए वो सेवन पॉइंट्स क्राइटेरिया पे जो मैंने आपसे पहले गुजारिश किया था कि वो सोर्स ऑथेंटिक है या नहीं है, उसको इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं। और वो वो जो सेवन पॉइंट्स पीछे बताए थे एक मॉड्यूल में वैल्यूएशन के, क्रेडिबिलिटी ऑफ सोर्सेज के, वही असल में रूब्रिक है जिसके अगेंस्ट मैं उसकी ऑथेंटिसिटी का फ़ैसला करता हूँ। जब ये हो जाए तो पांचवा स्टेप इसका ये है कि हर सोर्स को आप एनालाइज करिए इंक्लूजन या एक्सक्लूजन के लिहाज से। इस बात से क्या मुराद है कि मैंने हर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन को, हर पेपर को यूँ कह लें आप, जो मैंने ग्रिड में बनाया था, हर पेपर के आगे मैं ये फ़ैसला करूँ यार इसमें क्या दी गई इंफॉर्मेशन उसी कॉन्टेक्स्ट में रिसर्च हुई हुई इंफॉर्मेशन है जिस कॉन्टेक्स्ट में मैं स्टडी कर रहा हूँ या उससे हट के कॉन्टेक्स्ट है। मसलन मैं चेंज ऑफ एटीट्यूड की स्टडी कर रहा था तो क्या बाकी लोगों ने जो एकेडमिक अचीवमेंट का जिक्र किया वो उसी कॉन्टेक्स्ट में किया हुआ है या कोई और कॉन्टेक्स्ट था वो? अगर वो किसी और कॉन्टेक्स्ट में था तो इसका मतलब है वो मेरी बातों को या मेरे जो कॉन्सेप्ट है पेपर का, रिसर्च का, उसको इंक्लूड नहीं करता। मुझे ये फ़ैसला करना ज़रूरी है कि जो इन्फॉर्मेशन मैं ले रहा हूँ किसी से वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट तो इंटरप्रेट नहीं कर रहा।
क्योंकि एकेडमिक अचीवमेंट फ़र्ज़ कर ले मेरा वेरिएबल है तो इसके तो हज़ारों कॉन्टेक्स्ट हो सकते हैं रिसर्च करने के। अगर वो मेरे सोचे हुए कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से रिसर्च नहीं हुआ हुआ तो वो इन्फॉर्मेशन हो सकता है कि मैं फिर मिस यूज़ कर रहा हूँ, मिस इंटरप्रेट कर रहा हूँ अपनी थीसिस में। तो इसका फ़ैसला करें। छठे स्टेप के तौर पे आप अपने सोर्सेज में से जो लीस्ट रेलेवेंट था उससे अपना आर्गूमेंट बिल्ड करना शुरू करिए और आहिस्ता आहिस्ता उसको स्ट्रेंथन करके जो मोस्ट रेलेवेंट है उसकी तरफ ले आइए। Literature Review में अमूमन मैंने देखा है कि लोग जो उनके रेलेवेंट सोर्सेज नहीं होते ना, उनको रेलेवेंट से मुराद है जो उनकी सोची हुई बात से हटके कोई बात प्रेजेंट कर रहे हों या वो बहुत डायरेक्ट रिलेटेड ना हो, तो लोग उनको अमूमन अवॉइड कर जाते हैं। उनको लगता है कि नहीं ये थोड़ा सा डेविएट कर रहा है मेरी बात से, इसको निकाल दो। हालांकि ये उसका हल नहीं है। आप उसको कनेक्ट करिए उन सोर्सेज के साथ जो बहुत रेलेवेंट हैं और फिर एक कोहेरेंट पिक्चर बिल्ड अप करिए लिटरेचर लिखते वक्त। पिछली रिसर्चेज जो आपने अपने ग्रिड में लिस्ट की थी, सातवां पॉइंट ये है कि जब आप अपना राइटअप बना चुके हो तो देखिए कि क्या उन तमाम रिसर्चेज को आप कवर कर चुके हैं, उनकी बातों को, ये नहीं कि उनको वन बाय वन लिस्ट करना है, लेकिन उनके फाइंडिंग्स को, उनके कंक्लूजन्स को, उनके मेथडोलॉजीज़ को फ़र्ज़ कर लें आपसे रेलेवेंट थी, तो जब आपने उसको रिपोर्ट किया तो क्या आप उस तमाम की बातें रिपोर्ट कर चुके हैं या नहीं कर चुके, ये इंश्योर करना है। ये लाजमी नहीं है कि हर एक को वन बाय वन डिस्कस करें। तो जब हम कहते हैं कि आप उसका एक मीनिंगफुल ओवरव्यू, तो यहाँ लफ्ज़ मीनिंगफुल से मुराद ये है कि आप उनको कवर करें, बेशक हर एक को अलहदा अलहदा नहीं, इंटीग्रेटेड फॉर्म में करिए। इसके बाद आप जो थीसिस लिखेंगे, आठवीं बात जिसका ध्यान रखना है, उसका एक फॉर्मेट डिसाइड कर लीजिए। अमूमन वो यूनिवर्सिटियाँ या वो इदारे फॉर्मेट आपको कम्युनिकेट करते हैं जिसमें उन्हें रिपोर्ट चाहिए, लेकिन अगर नहीं भी है तो आप डिसाइड, मसलन एजुकेशन में हम लेते हैं तो हम अमूमन एपीए स्टाइल इस्तेमाल करते हैं। तो आपने जब भी राइटअप बनाना होगा तो एपीए के जो प्रिंसिपल्स बताए हुए हैं राइटिंग के, उनको सामने रखते हुए अपनी रिपोर्ट को डिज़ाइन करें। इसके ज़रिए से आप उसके पढ़ने को लोगों के लिए कन्वीनियंट बना सकते हैं। जब एक किसी फिक्स्ड या स्ट्रक्चर्ड या गिवन स्टाइल में लिखी गई रिपोर्ट होगी तो लोगों को उसको पढ़ने में आसानी होगी और इस तरह वो उसको बेहतर समझ सकेंगे। सो कोई एक एकेडमिक स्टाइल, और अमूमन एकेडमिक स्टाइल वो वाला जो आपकी यूनिवर्सिटी या आपका इदारा आपको रेफ़र करता है कि ये वाला इस्तेमाल करें, तो आप उसमें उस रिपोर्ट को डिज़ाइन कीजिए।
रिपोर्ट को अमूमन सेक्शंस में हम लिखते हैं। मसलन अगर आप थीसिस ले लें तो हम उसके पाँच या छः चैप्टर और फिर हर चैप्टर के अंदर हिस्से बनाते हैं। ये जो बहुत लंबे लंबे पैराग्राफ हेडिंग्स के बग़ैर देने का रिवाज है, ये पढ़ने वाले के लिए दिक्कत है। हमारे लिए, क्योंकि हम रिपोर्ट, देखिए रिपोर्ट लिखते वक्त बुनियादी बात यह है कि मैं अपने लिए नहीं लिखता, वो मैं रीडर के लिए लिखता हूँ कि उसे समझ आए। तो अगर मैं उसको आसान छोटे छोटे पैराग्राफ्स में, सेक्शंस में डिवाइड करके लिखूँगा, एक बात को एक जगह लिखूँगा, तो लोगों को उसे समझने में आसानी होगी। तो आप रिपोर्ट को जनरली हम कहते हैं कि आप सेक्शंस में डिवाइड करें, हेडिंग्स में, सब हेडिंग्स में डिवाइड कर दें। और एंड पे जब रिपोर्ट ख़त्म करने लगे, Literature Review पूरा होने लगे, तो उसके बिल्कुल आखिर में जाके उसका एक कंक्लूजन या एक ब्रीफ समरी के आपने इस सारी गुफ्तगू में से इन्फर क्या किया, निकाला क्या है, एक्सट्रैक्ट क्या किया है। सो जब भी वो चैप्टर एंड होने लगे तो उसके एंड पे आपने एक पैराग्राफ पे ये बात कंक्लूड कर देनी है कि ये ये काम मैंने इस चैप्टर में किए जिसकी आउटकम के तौर पे मुझे ये चीज़ नज़र आई है, ताकि वो एक क्रक्स, एक कैप्सूल स्टेटमेंट टाइप बन जाए एंड पे, जिससे पढ़ने वाले को उसके क्लोजर का, एंड का अंदाज़ा हो सके। तो इस तरीके से आप इसकी रिपोर्टिंग करेंगे Literature Review के चैप्टर की। तो ये आपके लिए आपकी रिपोर्ट के अंदर परफेक्टली फिट होने के लिए और लोगों के, के समझने के लिए ये एक आसान डॉक्यूमेंट बनेगा।